नमस्कार, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता। आज आप सबको मैं NewsClick में स्वागत कर रहा हूँ। आज मैं Kanpur में हूँ और यहाँ उत्तर प्रदेश का जो विधानसभा चुनाव चल रहे हैं, इस विषय के ऊपर मैं बातचीत करूँगा। मेरे साथ हैं विजय शंकर सिंह जी। विजय शंकर सिंह जी, हमारे दर्शकों में बताना चाहता हूँ, 2012 में उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग से सेवानिवृत्त किया, DIG, deputy inspector general position में, और आज आप तो राजनीति समझते हैं, एक तरह से राजनीतिक विश्लेषक और लेखक भी है। विजय जी, इस बार चुनाव का माहौल कैसे आप देख रहे हैं? पाँच साल पहले तो भारतीय जनता पार्टी भारी बहुमत से विधानसभा चुनाव जीता। नोटबंदी का कुछ महीनों के बाद 403 विधानसभा केंद्र में भारतीय जनता पार्टी 312 मिला, और अगर आप इनके सहयोगी दल जैसे अपना दल के साथ तो लगभग 322-23 का आसपास वोट गया एनडीए का जो गठबंधन है। इस बार हम घूम फिर के बहुत लोग से बात कर रहे हैं और सब कह रहे हैं कि एक तरफा नहीं है इस बार चुनाव का जो संघर्ष कहिए, और कुछ लोग कह रहे हैं कि कांटे का टक्कर कहीं भी जा सकते हैं, कमल के साइड जा सकते हैं, साइकिल के साथ जा सकते हैं। आप किस नज़रिए से देख रहे हैं आज का चुनावी माहौल उत्तर प्रदेश में?
परंजय जी, मैं शुक्रिया मुझे अपने NewsClick में अवसर देने के लिए। 2012 में रिटायर होने के बाद तीन चुनाव यूपी में ऐसे हुए जिससे हमने काफ़ी नज़दीकी से देखा है। क्योंकि पुलिस की नौकरी में भी पूरे सर्विस में चुनाव ही हम लोग हर चुनाव देखे हैं तो थोड़ी बहुत राजनीतिक समझ होती है, लेकिन रिटायर होने के बाद थोड़ी रुचि भी थी राजनीतिक मामलात में, अखबारों में लिखने पढ़ने में, करंट अफेयर्स में, तो पढ़ते हुए भी काफ़ी कुछ सीखा है और फिर एक समझने की कोशिश की है। तो तीन चुनाव 2014, 17 और 19, ये तीन चुनाव हुए जिसमें 2014 लोकसभा का था, 17 यूपी विधानसभा का था, 19 फिर लोकसभा का था और हम फिर विधानसभा के चुनाव में हैं। तो 2014 का चुनाव तो ज़बरदस्त कांग्रेस की एंटी इनकम्बेंसी के संबंध में था, तो उसमें तो मनमोहन सिंह की सरकार को चली गई। 2014 के बाद जब 2017 का चुनाव यूपी विधानसभा में हुआ और उसके ठीक पहले नोटबंदी हुई थी। नोटबंदी तब भी जितने इकोनॉमिक के एक्सपर्ट्स थे दुनिया भर के, उन्होंने नोटबंदी को एक डिज़ास्टर ही कहा था और वो लगता है डिज़ास्टर भी है ही है वो।
आजकल भारतीय जनता पार्टी तो खामोश है उस विषय को।
जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल खामोश है और जिस तरह से इन्होंने नोटबंदी लाई है उसके बाद से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ज़ीरो पर आ गया है। मनमोहन सिंह ने तभी कह दिया था कि टू परसेंट जी आएगी और कोरोना के पहले इकतीस मार्च को, इकतीस मार्च टू ज़ीरो टू ज़ीरो को टू परसेंट जी डी पी आ चुकी थी।
बिल्कुल ठीक कहा, मगर उस समय कहा था कि ये नोटबंदी, फर्जी नोट खत्म हो जाएगा, आतंकवादी का पैसा खत्म हो जाएगा और ये गरीब के हित में है, जो काला धन है जो अमीर लोग के पास वो भी खत्म हो जाएगा।
आज तक सरकार ये बता नहीं पाएगी काला धन कितना मिला और काउंटरफीट जो नकली करेंसी की बात थी, नकली नोट की बात थी, उसका योगदान अर्थव्यवस्था में बहुत कम है। उसको काटने के लिए किया नहीं जा सकता था ये। और मुझे जहाँ तक अंदाज़ा है, हमारे जो भूतपूर्व आरबीआई चीफ थे गवर्नर साहब राजन साहब, उन्होंने भी कहा था कि नोटबंदी का कोई बहुत लाभ नहीं होगा।
मगर राजनीतिक लाभ मिला भारतीय जनता पार्टी।
हाँ, राजनीतिक लाभ मिला। राजनीतिक लाभ ये मिला कि कुछ बहुत पार्टियों की पॉलिटिकल फंडिंग पे असर पड़ा। ज़्यादातर उनके पैसे ब्लैक मनी में ही रहते हैं तो उस पर असर पड़ा क्योंकि उनकी भारत बहुजन समाज पार्टी, बहुजन समाज पार्टी थी, समाजवादी पार्टी थी, तमाम पार्टियां थीं।
नाम बता सकते ना, बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी।
भाजपा चूँकि पावर में थी, पावर में आज भी है, तो नेचुरली ये और जिस इकोनॉमिक लाइन पे चल रहे हैं वो एक तरह का कैपिटलिज्म है या बेहतर होगा क्रोनी कैपिटलिज्म है जो आप कहते हैं, हम भी उसे कहते हैं, जिसमें मुश्किल से कैपिटलिज्म तो एक थियरी है, उस थियरी पर भी इकोनॉमिक्स चल सकती है, लेकिन क्रोनी कैपिटलिज्म उसका सबसे विकृत रूप है। उसमें कैपिटलिज्म भी ख़त्म हो जाता है, उसमें कुछ लोगों का
हाँ, सचमुच वो पूंजीवाद नहीं है। मगर आप वापस आइए चुनाव के बारे में।
चुनाव पर अगर हम आएँ तो अगर 2017 और 2019 इन पाँच साल की चर्चा करें तो 2017 में जो समाजवादी पार्टी थी उसको भी एंटी इनकम्बेंसी झेलना पड़ा था। दूसरे 2014 से 17 ज़्यादा दिन हुई नहीं थे, तो कांग्रेस को भी लेके लोगों में अभी वो जो गुस्सा था वो बरकरार था, कम तो हो रहा था लेकिन वो बरकरार था। दूसरे जो भाजपा का जो आईटी सेल था, जिसने कांग्रेस को पर्टिकुलरली राहुल गांधी को जिस रोशनी में दिखाना शुरू किया था, जिस नज़रिए से पेश करना शुरू किया था, उस नज़रिए को देखते हुए साफ लग रहा था कि वे लोग बिल्कुल इनकॉम्पिटेंट लोग हैं। और Modi चौदह में आए थे तो अभी इनका करिश्मा बरकरार था, तो लोगों को लगा कि अगर केंद्र और राज्य में एक ही पार्टी की सरकार रहेगी तो शायद यूपी की तरक्की हो जाए।
डबल इंजन,
डबल इंजन, हाँ, जिसको डबल इंजन कहते हैं। तो एक इंजन था, दूसरा इंजन ले आया गया है यहाँ पे।
सचमुच उत्तर प्रदेश जैसे हम विज्ञापन में देखें उत्तम प्रदेश बन गया इस पांच साल में।
नहीं, पाँच साल में अगर उत्तर प्रदेश में तरक्की की बात करें तो जब हम विकास की बात करते हैं परंजय जी, तो हमें ये तय करना पड़ता है कि विकास है क्या। एक्सप्रेस वे विकास है, हाईवे विकास है, या फिर टेंपल कॉरिडोर विकास है,
ये स्वास्थ्य प्रणाली कोरोना काल में हम देख रहे हैं लाखों लाशें गंगा में बह रहे थे,
या हाँ। लेकिन विकास का अगर आलम करें, विकास के पैरामीटर्स अगर आप रोजी रोटी शिक्षा स्वास्थ्य, जो चार बेसिक आदमी की नीड्स होती हैं, खाना चाहिए, नौकरी चाहिए, रोज़गार चाहिए, बच्चों को पढ़ने के लिए एजुकेशन चाहिए और बीमार होने पर शिक्षा चाहिए, इन चार चीज़ों के विकास की बात करें तो इन चार चीज़ों में यूपी के पैरामीटर सबसे नीचे हैं।
मगर आजकल भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दा नहीं बन, तो
हाँ, भारतीय जनता पार्टी से स्वीकार नहीं कर रही है।
मंदिर मस्जिद चल रहे, इंडिया पाकिस्तान अस्सी फीसदी बीस फीसदी कब्रिस्तान शमशान घाट,
हाँ, उन्हें लगा था एक्चुअली भारत। मैं इसमें एक चीज़ ये कहूँगा, आप तो इकोनॉमिक्स के बहुत सतर्क तब अध्येता हैं, स्कॉलर हैं, तो बात दूसरी है। मेरा इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट भी नहीं रहा, मेरा सब्जेक्ट तो हिस्ट्री रहा है पढ़ाई के समय में, और नौकरी पुलिस की थी तो बहुत ज़्यादा। लेकिन मैं एक ये कहना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी का कोई इकोनॉमिक विज़न कभी नहीं रहा है, न इनके पूर्ण अवतार जनसंघ का विज़न रहा है, न इनके थिंक टैंक आरएसएस का विज़न रहा है। इन्होंने अपना सारा फोकस ही रिलीजन पे किया है, हिंदुत्व पे किया, वो भी सावरकर वाला हिंदू,
धर्म धर्म और आस्था,
हाँ, धर्म धर्म आध्यात्म पे भी नहीं, नॉट स्पिरिचुअलिटी, हाँ, धर्म पर किया है।
आस्था में
तो इनको लगा था कि ये चीज़ चल जाएगी।
ये आज भी उन लोग कह रहे हैं अयोध्या में तो मंदिर बन गया, तो अभी काशी विश्वनाथ धाम के बात हो रहे, आगरा मथुरा के बात हो रहे,
ये कुछ लोग कर रहे हैं। और हम आपको बता दें, जो हमारी जानकारी है, मेरी जानकारी के अनुसार ये बनारस में जहाँ विश्वनाथ बाबा का मंदिर है, वो सीट भी भाजपा हार रही है। अयोध्या में जहाँ राम जी का मंदिर बन रहा है, वो सीट भी भाजपा हार रही है, और मथुरा भी भाजपा हार रही है।
मॉल इतना बदल गया,
माहौल इसलिए माहौल बदला कि आपने उम्मीद क्या थी, गवर्नेंस से उम्मीद थी ना। आप पाँच साल के अंतर्गत, जैसे पुलिस का ले लीजिए आप, हमारे यहाँ पुलिस में दो डिपार्टमेंट है, एक सिविल पुलिस है, एक पीएससी है। हर साल दो भर्तियाँ निकलती थी,
प्रोविंशियल आर्म्ड कांस्टेबुलरी,
हाँ, प्रोविंशियल आर्म कांस्टेबुलरी और यूपी पुलिस, दो भर्तियाँ निकलती थी हर साल, मिनिमम दो भर्तियाँ, तीन भी निकलती, चार भी निकल सकती थी, लेकिन दो भर्तियाँ निकलती ही निकलती थी। पाँच साल में कोई भर्ती नहीं हुई, टीचर्स की भर्ती नहीं हुई,
मगर इतने युवाओं बे, बेरोजगार हैं।
बेरोजगार हैं लोग। इसके अलावा गांव में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है आवारा पशुओं की प्रॉब्लम है, स्ट्रे कैटल्स हैं, रात भर जाग के आप पहरा देते हैं। ऐसा नहीं था कि दो हज़ार सत्रह के पहले हर आदमी गाय को काटने लगता था या मारने लगता था, ऐसा बिल्कुल नहीं था। अगर आप केसेस का डिटेल देखेंगे गोवध का, तो 2017 के पहले भी अगर जो काउ स्लॉटरिंग होती थी तो उसमें भी बहुत ज़बरदस्त एक्शन होता था, एनएसए लगाया जाता था। वो अब भी हो रहा है और तब भी हो रहा है, ऐसा नहीं था। लेकिन उसके बाद सरकार का सारा ध्यान, फोकस चेंज हो गया। आपने एजुकेशन की हालत है, यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस बढ़ गई है, आईआईटी की फ़ीस बढ़ गई है, आईआईएम की फ़ीस बढ़ गई है, टीचर्स की वैकेंसी है, ज़बरदस्त टीचर्स की वैकेंसी है।
तो विजय जी, वही सवाल में घूम फिर के वापस आ रहा हूँ। ये सारे जो मुद्दा चुनाव के नतीजा के ऊपर क्या असर पड़ने वाले हैं, मैंने पूछा।
चुनाव के नतीजे के ऊपर ये असर पड़ेगा कि जनता जब अपने हक के लिए और अपने असल मुद्दों पर की बात करने लगती है तो उसी का समाधान खोजती है। आज जगह जगह जो BJP के विधायक जा रहे हैं और उनका जो विरोध हो रहा है, Kisan Andolan किनारे कर दीजिए, वो थोड़ा अलग इशू है। वो जो विरोध हो रहा है उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि इन्होंने पब्लिक की उस प्रॉब्लम को एड्रेस ही नहीं किया जिससे पब्लिक फेस कर रही है।
ठीक है, मैं मान लिया आपके बात कि लोग नाराज हैं, नाखुश है, मगर गुस्से में भी है क्या? क्या एक तरह सत्ता विरोधी एक माहौल आप देख रहे हैं?
नाराज हैं, हाँ, युवा, हाँ, हाँ, सत्ता विरोधी माहौल है। पर्टिकुलरली मैं युवकों में सत्ता विरोधी माहौल देख रहा हूँ। मैं युवकों में सत्ता विरोधी माहौल है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के जो एम्प्लॉइज़ हैं उनमें सत्ता विरोधी माहौल है। उन्हें डर है कि हमारा ये प्राइवेटाइजेशन कर देंगे, नौकरियाँ चली जाएंगी,
आरक्षण के बाद भी है।
आरक्षण उससे आरक्षण ख़त्म हो जाएगा। जब सारी नौकरियां पब्लिक सेक्टर से चली हट जाएंगी और प्राइवेट सेक्टर में आ जाएंगी तो आरक्षण की बात ख़त्म हो जाएगी। आरक्षण ऐसा नौकरियां श्रिंक भी करेंगी। दूसरे ये है कि बेसिक पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर में बेसिक फ़र्क क्या है? पब्लिक सेक्टर आपको सैलरी ही नहीं देता है, आपने रिटायरमेंट की सुविधा देता है, सैलरी के साथ तरह तरह के अलाउंसेज मिलते हैं, वो बच्चों की स्कूल की व्यवस्था करते हैं, उनको नौकरी की व्यवस्था करते हैं, और भी सुविधाएं मिलती हैं जो प्राइवेट सेक्टर नहीं देता है। प्राइवेट सेक्टर देता है, कुछ लोगों को देता है, वो टॉप लोगों में देता है, लेकिन यहाँ सामान्य तौर पर नहीं देता है। तो ये लोगों को संशय है। इस इलेक्शन में जो समाजवादी पार्टी ने ओल्ड पेंशन स्कीम की जो वादा किया है उसका असर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है।
विजय जी, फिर भी ग्रामीण इलाका में बहुत सारे लोग हैं जो आज भी समझते हैं कि हमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी भगवान है। हमको रसोई गैस का सिलेंडर मिला मुफ्त में, ठीक है, हमारा इतना पैसा नहीं है कि एक दूसरी सिलेंडर तीसरी सिलेंडर खरीदने के लिए। हमारा माननीय रक्षा मंत्री कह रहे हैं कि हमें वोट दीजिए, आपका होली में एक रसोई गैस का सिलेंडर मिलेगा, दिवाली में मिलेगा। ये लाभार्थी इसके ऊपर को तो असर पड़ सकते हैं। सिर्फ उज्ज्वला स्कीम की उस स्वच्छ भारत के बात कीजिए, प्रधानमंत्री किसान बोलिए, जब कोरोना काल में हर परिवार जो गरीब लोग थे उन परिवार में पाँच किलो गेहूं, ढाई किलो चने की दाल, ठीक है आप रोज़गार नहीं दे पाया, मगर आप तो जिसके पास थोड़ा बहुत ज़मीन है उनका बैंक का खाता में तो छः हज़ार रुपये आ गया। और आप और भी बहुत सारे कार्यक्रम हैं, जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना, ठीक है भ्रष्टाचार है, किसी को एक लाख बीस हज़ार मिला मगर सरपंच को बीस हज़ार तीस हज़ार देना पड़ा, फिर भी आपको तो नब्बे हज़ार मिल गया। तो ये सारे जो सामाजिक जो कार्यक्रम है, इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी, लोग कमल का बटन दबाएंगे दोबारा।
हाँ, भारतीय जनता पार्टी का ये अनुमान है जो आप बता रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के लोग भी ये समझ रहे हैं और मान रहे हैं कि उनसे इनका असर होगा। लेकिन दूसरी चीज़ है कि एक ऐसी स्थिति आगे बन रही है, ये कब तक चलेगी? और अगर ये खाद्य सुरक्षा की बात करें तो ये खाद्य सुरक्षा के एक्ट है जिसके अंतर्गत ये दिया जा रहा है, ये अपनी तरफ से नहीं दे रहे हैं। दूसरी चीज़ अगर इसकी बात करें आवास की, तो वो इंदिरा आवास योजना शुरू से ही चल रही थी, वो उसमें लोगों को मिल रहा था। इससे कुछ लोगों को ये लगता है कि साहब हमें सरकार ने राशन दिया, हमें इनको वोट देना चाहिए, लेकिन इससे कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ नहीं। असल में ज़्यादा समस्या पड़ रही है युवाओं पर। गाँव में भी, शहरों में भी दो एक एज ग्रुप का असर पड़ी। जो पुराने एज ग्रुप के लोग हैं, ओवर सिक्सटी सेवेंटी रिटायर्ड लोग हैं, उन्हें लगता है कि Modi का रहना बहुत ज़रूरी है, योगी का रहना बहुत ज़रूरी है। एक तो उनका एंगल कम्युनल एंगल है, इनकी वजह से।
देखिए, अगर आप उत्तर प्रदेश का इतिहास देखेंगे, कभी एक मुख्यमंत्री पाँच साल लगातार रहने के बाद दूसरी बार पाँच साल चुन के नहीं आए। हाँ, बहुत लोग एक बार नहीं, दो बार, चार बार, मायावती जी चार बार मुख्यमंत्री बना, मगर लगातार जो मैं कह रहा हूँ,
हाँ, एन डी तिवारी चार बार रहे हैं। हाँ, लगातार नहीं रहा है कोई। हाँ।
मेरा कहना है कि देखिए, उत्तर प्रदेश का राजनीति जाति का एक प्रभाव पड़ रहा है। जो एक सामाजिक एक गठबंधन, एक जो सामाजिक एक सोशल कोalition 2017 साल में, 2019 साल में भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा मिला। आप देखिए जो ओबीसीज है, जो जो अन्य पिछड़े जातियों के लोग जो हैं, जो यादव नहीं हैं, लोग भारतीय जनता पार्टी को बटन दबाया, कमल के कमल। जो दलित समुदाय के लोग हैं, जो जातव नहीं है, उन्होंने भी भारतीय जनता पार्टी को समर्थन। मगर इस बार हमने देखा किस तरह से मौर्य जी और भी लोग जो मंत्री थे वो छोड़ के सपा के पास चला गया। तो ये आप समझते हैं क्या सपा का साथ जो है, उनका सामाजिक गठबंधन या गठजोड़ भारतीय जनता पार्टी का गठजोड़ से ज़्यादा शक्ति है इस बार?
हाँ, सपा के साथ एक प्रॉब्लम थी। वो प्रॉब्लम ये थी कि ज़्यादातर लोग सपा को यादवों की पार्टी मानते थे और यादव डोमिनेटेड पार्टी मानते थे और फिर मुसलमान पार्टी मानते थे।
और एम वाई मुसलमान है
ये वही एंगल था जो लालू प्रसाद यादव जी ने अपने यहाँ बराबर इस्तेमाल करते हैं, एम वाई एंगल था। वो एम वाई के नाम से यहाँ इस्तेमाल तो नहीं हुआ, लेकिन एक नेचुरल वोट बैंक मुस्लिम्स का और यादव का उनको हो गया था और अदर जो ओबीसीज थे वो अपने को एलिनेट समझ रहे थे। अलग हटने के बाद तो भाजपा के साथ गए। इस बार समाजवादी पार्टी या अखिलेश जी ने या तो पुराने अनुभव से सीख लिया हो या कुछ और उन्होंने सोचा हो, जो जिस तरह की सोशल इंजीनियरिंग पेश की है जिसमें कि नॉन यादव ओबीसी भी उनके साथ आ गए हैं। अच्छा, यूपी में एक और चीज़, ब्राह्मण जो हैं, ब्राह्मण इस बार भाजपा से तो नहीं, लेकिन वो योगी जी से नाराज़ हैं। उनकी नाराज़गी के कारण दूसरा है। उनकी नाराज़गी का कारण योगी जी ठाकुरवाद।
ठाकुरवाद,
उनकी नाराज़गी का कारण ये है कि जहाँ से योगी जी आते हैं, गोरखपुर से, वो इलाका थॉरोली किसी ज़माने में ब्राह्मण ठाकुर कन्फ्लिक्ट का जोन रहा है। वहाँ अगर मैं उस एरिया में मैं पोस्टिंग मेरी थी, मैं देवरिया में मैं एडिशनल SP था, लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचा था तो यहाँ लोग यही कहते थे कि अगर यहाँ ठाकुर अफसर आ गया तो ब्राह्मण स्वाभाविक तौर पर विरोध करेंगे, ब्राह्मण आ गए तो ठाकुर स्वाभाविक तौर पर विरोध करेंगे। तो योगी जी को उसकी वजह से ब्राह्मण थोड़े नाराज़ हैं। और
मगर यही ब्राह्मण समुदाय के लोग सपा को वोट नहीं देंगे। क्या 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 आप समझते हैं, देने का संभावना है या नोटा में बटन दबाएंगे?
नहीं, नोटा तो नहीं, लेकिन यह है कि जो जिस तरह से शहरों में वोटिंग परसेंटेज गिरी है, अब आप जिस कॉलोनी में Kanpur में आप मुझसे बैठे बात कर रहे हैं, ये इलाका बेसिकली भाजपा डोमिनेटेड है, पूरी कॉलोनी भाजपा डोमिनेटेड है, लेकिन वोट परसेंटेज यहाँ बहुत कम गिरा है, कम लोग गए हैं, ज़्यादा लोग निकले नहीं गए हैं, भाई हमें नहीं देना है वोट, हम देंगे ही नहीं किसी को। तो ये एक तरह का फ्रस्ट्रेशन है। तो 19 में एक उत्साह था, 17 में एक उत्साह था कि हमें लाना है, इस बार वो हट गया, इस बार चीज़ें हमें हटाना है। तो ऐसा नहीं है कि आदमी भाजपा से नाराज़ है या अखिलेश बहुत अच्छा कर रहे हैं इसलिए कि उनमें बहुत नई चीज़ आ गई है, पब्लिक हटाने की बात कर रही है। एक पुराना इलेक्शन नोट, कल हम लोग उसमें स्टूडेंट थे 1977 में, मैं बी एच यू में पढ़ता था, उस समय इंदिरा गांधी चुनाव लड़ रही थी, इमरजेंसी के जस्ट बाद था। उसमें बस एक ही चीज़ था, कांग्रेस को हटाना है।
सतहत्तर के बाद आप कर रहे हैं।
77 के इलेक्शन में उसमें यूपी और बिहार से कांग्रेस को एक सीट भी नहीं मिली, इंदिरा जी खुद चुनाव हार गई, संजय गांधी चुनाव हार गए। 2014 में भी यही था, थोड़ा सा अंतर चौदह चौदह में यह था कि मैं मनमोहन सिंह को हटाना नहीं है, Modi को लाना है।
तो इस बार भी आप देख रहे हैं ऐसा दो हज़ार बाईस में भी आप इस तरह से एक तरह सा प्रतिष्ठान विरोधी या सत्ता विरोधी,
2022 में मैं इतनी लैंडस्लाइड, 2022 में उतना लैंडस्लाइड तो नहीं उम्मीद कर रहा हूँ जितनी कि 77 में हुआ है या और कभी बाद में हुआ है या 84 में हुआ है, उतना लैंडस्लाइड तो नहीं है। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि समाजवादी पार्टी कंफर्टेबल मेजॉरिटी से रहेगी। लेकिन जिस तरह के लोग दावा कर रहे हैं कि हम 300 तक जाएंगे वो नहीं होगा, लेकिन वो सिंपल मेजॉरिटी से आएंगे।
दो और सवाल है। एक सवाल है कि देखिए, जो BJP के खिलाफ है, जो हमारा मतदाता है, उनका इस बार वोट बांट जाएगा, भाग हो जाएगा। किसी लोग हाथी में बटन दबाएंगे, किसी पंजे में दबाएंगे, और ये सारे वोट एक तरह से BJP को फायदा मिलेगा, क्योंकि सपा को फायदा नहीं मिलेगा। आपका क्या लग रहा है? ये मेरा जो जिस तरह मैं विश्लेषण कर रहा हूँ, ये सच है ये नहीं?
एक तरह से देखा जाए तो चूँकि इलेक्शन में इस तरह से मैथमेटिक्स होती नहीं है। सपोज़ मैंने उन्नीस में मैं भाजपा के साथ था, लेकिन आज मैं सपा को नहीं वोट देना चाहता, आज मैं बसपा को वोट दे रहा हूँ, तो मैं भाजपा का ही वोट कट रहा है। मुस्लिम्स अगर आज मीम को वोट दे रहे हैं, ओवैसी साहब को वोट दे रहे हैं, तो वो भाजपा का वोट नहीं कट रहा है, वो सपा का वोट कट रहा है। कांग्रेस अगर खड़ी है तो कांग्रेस का भी जो वोट शेयर है वो अगर मुस्लिम का वोट ले रही है तो वो फिर सपा का वोट काट रही है, भाजपा का नहीं काट रही है। लेकिन अगर कांग्रेस ब्राह्मण्स का वोट ले रही है, अपर कास्ट का वोट ले रही है, तो फिर भाजपा का वोट काट रही है। और अब यूपी आप कितना भी, मतलब हमने तो देखा है कि कितना भी आप प्रोग्रेसिव हो जाएं, कास्ट का जो टैग है, अब आप चूँकि बंगाल से हैं तो बंगाल में उतना कास्ट का नहीं है, लेकिन जिस बेल्ट में आप हैं बैठे वहाँ ज़बरदस्त है।
तो आप तो साफ साफ कह दिया कि आपका लग रहा है कि इस बार साइकिल और सपा सपा समाजवादी पार्टी बहुमत में,
अब मैं अभी जैसे पहला चरण था, पहला चरण Kisan Andolan का था, उसमें सबको पता था Kisan Andolan किसान के खिलाफ है और किसान खुल के खिलाफ है, उन्हें छुपाई ये बात नहीं है, क्योंकि नाराज़गी है तो खुल के नाराज़गी।
और वो 2013 का जो सांप्रदायिक दंगा मुजफ्फरनगर में हुई थी, वो भी इतिहास हो गया।
Kisan Andolan की सबसे बड़ी उपलब्धि अगर कोई है सोशल लेवल पे, इकोनॉमिक लेवल पे तो अभी कुछ उनको मिला नहीं है, वादा मिला है कि हम एम एस पी करेंगे, आगे क्या करेंगे, जो भी करना हो करें। सोशल लेवल पर उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि वेस्ट का जो कम्युनल डिसहारमोनी थी उसको उन्होंने पाट दिया है और काफ़ी हद तक ठीक किया है। और वो वेस्ट में ही थी, बाकी और जगहों पर उसका असर नहीं पड़ा था। और भाजपा का सारा गेम उसी सद्भाव ने तोड़ दिया है। ये भी एक आयरनी है कि कोई पार्टी ये चाहती है कि बिखराव रहे, सद्भाव न रहे, और बिखराव से वो जीते, और सद्भाव के उसको खलता है।
मेरा आखिरी सवाल, विजय जी, इस बार उत्तर प्रदेश का चुनाव का जो नतीजा होगा, क्या असर पड़ेगा भारतवर्ष का राजनीति के ऊपर, भारतवर्ष का लोकतंत्र, लोकतंत्र का भविष्य के ऊपर क्या पड़ेगा? आपका क्या सोच है, आपका क्या राय है?
लोकतंत्र के भविष्य के बारे में मैं, हमें तो मैं यही कहूँगा कि हम लोग बहुत सचेत नागरिक हैं। हम खतरा भांप जाते हैं और खतरा भांपने के पहले ही तैयार हो जाते हैं। रिलीजन एक बहुत अंदर बैठी चीज़ है। आप, आप अगर हम कलकत्ता जाएं तो हम काली मंदिर ज़रूर जाएंगे। कोई ज़रूरी नहीं कि बहुत ज़्यादा आस्थावान है, लेकिन भाई मंदिर चलते हैं। दक्षिणेश्वर आदमी जाएंगे। आप बनारस गए हैं तो चलो विश्वनाथ मंदिर देख लेते हैं, इसलिए वहाँ से एक आस्था जुड़ी है। दो मिनट अयोध्या गए तो राम मंदिर देख लेते हैं। लेकिन वह रिलीजन हमारे उस पर नहीं हावी होता कि हम उसको उसी के लिए जिए मरें। दूसरी चीज़, यूपी सबसे बड़ा स्टेट है और सबसे ज़्यादा एमपी यहीं से जाते हैं, अस्सी एमपी यहाँ से जाते हैं। राज्यसभा में भी,
भारतवर्ष में जो हमारे जो जनसंख्या है, हर छह व्यक्ति में एक व्यक्ति तो उत्तर प्रदेश का रहने वाले हैं।
हाँ, और राज्यसभा के लोग यहाँ से काफ़ी संख्या में चालीस से इकतालीस राज्यसभा की सीटें हैं। और यूपी अगर ये हार जाती है भारतीय जनता पार्टी तो दो हज़ार चौबीस काफ़ी मुश्किल पड़ेगा। इसलिए मुश्किल पड़ेगा कि इससे वार हमेशा मनोबल से लड़ा जाता है। एक अंग्रेजी की कहावत है कि हथियार महत्वपूर्ण नहीं है, हथियार के पीछे जो बैठा है वो महत्वपूर्ण है। अगर उसमें हिम्मत है तो वो बंदूक से लड़ जाएगा और हिम्मत नहीं है तो ए के सैंतालीस भी घबरा के फेंक देगा वो। तो सीधी सी बात है कि अब या तो भारतीय जनता पार्टी को अपना मूल आइडियोलॉजी, आइडियोलॉजी क्या कहूँ, अपनी स्ट्रेटजी चेंज करनी पड़ेगी। और ये पिछले दस साल से लगातार जो रिलीजन बेस्ड आइडियोलॉजी चल रही है, रिलीजन बेस्ड जो स्ट्रेटजी चल रही है, इसको उनको करके असल मुद्दे पर लाना पड़ेगा। यूक्रेन की क्राइसिस हो रही है, आगे महंगाई बहुत तेज़ी से बढ़ने वाली, सभी लोगों को अंदाज़ा इस बात का है। और सबसे बड़ी बात है कि इससे निपटने के लिए ये लोग मेंटली तैयार भी नहीं हैं।
धन्यवाद विजय शंकर सिंह जी। समय बताएंगे हम 10 तारीख को मालूम पड़ेगा, मार्च महीने का 10 तारीख, कि आपने जो भविष्यवाणी किया उत्तर प्रदेश का चुनाव का नतीजा के बारे में, ये सच होगा ये नहीं होगा। और मैं सारे NewsClick का दर्शक से आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ और 10 मार्च तक इंतज़ार कीजिए। हमारे राजनीतिक विश्लेषक विजय शंकर सिंह जी, जो भूतपूर्व पुलिस अधिकारी है, उनका कहना है कि इस बार सपा का जीतने का बहुत एक भारी संभावना है। आप सब देखते रहिए NewsClick, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बटन दबाइए। धन्यवाद, नमस्कार।